Dhanraj Shorthand and Computer Training Academy SSC stenographer grade C D test series कुल शब्द एक हज़ार, प्रतिलेखन संख्या पैंसठ, गति सौ शब्द प्रति minute. Be ready, three two one start. स्वाभाविक रूप से प्राकृतिक प्रकोप के कारण कमी आई है, जिसके बारे में सैकड़ों अफीम काश्तकारों द्वारा अफीम तोल केंद्रों पर अपनी आपत्ति दर्ज कराई गई है। सभी अफीम उत्पादकों द्वारा अफीम उत्पादन का जो न्यूनतम मापदंड है उससे कहीं अधिक दिया गया है, जो औसतन 60 से बासठ किलोग्राम तक रहा है। किंतु उपरोक्त परिस्थितियों में अफीम काश्तकारों को आशंका है कि उनके लाइसेंस पर विपरीत प्रभाव पड़ सकता है। पूर्व में भी विगत दो वर्षों में इसी प्रकार की परिस्थिति पैदा हुई थी। वित्त मंत्रालय के नारकोटिक्स विभाग द्वारा इसमें शिथिलता भी दी गई थी। पैरा महोदय, राजस्थानी भाषा राजस्थान के लगभग छह करोड़ निवासियों और लगभग अन्य तीन करोड़ लोग जो देश के अन्य राज्यों एवं विदेशों में रह रहे हैं की मातृभाषा है। खेद का विषय है कि आज़ादी के साठ वर्षों बाद भी हम राजस्थानी लोग इस सदन में अपनी भाषा में नहीं बोल सकते हैं। राजस्थान विधानसभा ने एक सर्वसम्मत संकल्प पारित करके इस भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए केंद्र सरकार से निवेदन किया है। राजस्थान के विभिन्न अंचलों में बोली जाने वाली मेवाड़ी, मारवाड़ी, मेवाती भाषा बोलने वालों को यह अधिकार मिले, इसके लिए मैं सदन में प्रार्थना करता हूँ। गत सत्र में सदन में इस विषय पर विधेयक लाने का आश्वासन माननीय गृह मंत्री जी ने दिया था। मैं यहाँ बैठे हुए यूपीए के नेताओं और सदन के नेता से निवेदन करना चाहूँगा कि इसी सत्र में राजस्थानी भाषा को संविधान की आठवीं सूची में शामिल किए जाने के लिए विधेयक लाएं और उसे पारित कराकर हमें अपनी मातृभाषा में बोलने का अधिकार दें।
पैरा अध्यक्ष महोदय, मैं आंध्र प्रदेश के गुंटूर शहर में अंतर्राष्ट्रीय चिकित्सा और तकनीकी विश्वविद्यालय द्वारा चिकित्सा की शिक्षा लेने गए हजारों छात्रों के साथ भारी धोखाधड़ी का मामला आपके माध्यम से सदन के सा, सामने संज्ञान में लाना चाहूँगा। सितंबर 2001 में एमबीबीएस छात्रों का प्रवेश भारी रकम लेकर यह कहकर दिया गया कि आपको यहीं से पूर्ण शिक्षा देकर एमबीबीएस की डिग्री दी जाएगी, जो कि भारतीय चिकित्सा परिषद में नामांकित होकर परीक्षा देने हेतु मान्य होगी। लेकिन सितंबर 2001 से वर्ष 2004 तक की शिक्षा गुंटूर में कराने के बाद आगे की पढ़ाई हेतु छात्रों को दो वर्ष की शिक्षा के लिए तंजानिया भेज दिया गया। छात्रों ने जहां से कॉलेज प्रबंधन के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय चिकित्सा और तकनीकी विश्वविद्यालय आंध्र प्रदेश द्वारा 2004 तक जो पढ़ाई की है, वह उसका प्रमाण पत्र छात्रों को जारी नहीं कर रहा है, जिसके कारण हजारों छात्रों का रजिस्ट्रेशन भारतीय चिकित्सा परिषद डॉक्टर के रूप में नहीं कर रही है। इस वजह से सभी छात्रों का भविष्य अंधकारमय हो गया है। यह भी संज्ञान में आया है कि उपरोक्त संस्थान अपने लाभ के लिए गुंटूर के अंतर्राष्ट्रीय चिकित्सा और तकनीकी विश्वविद्यालय का नाम बदलकर कस्तूरी मेडिकल कॉलेज करा करके नए नाम से रजिस्ट्रेशन करा रही है। पैरा महोदय, मेरा आपसे अनुरोध है कि संपूर्ण प्रकरण की उच्च स्तरीय जांच कराकर दोषी कॉलेज प्रबंधन के खिलाफ कार्यवाही करके प्रबंधन की शिक्षा प्राप्त करने गए मेडिकल छात्रों का कॉलेज प्रबंधन द्वारा प्रमाण पत्र जारी कराकर चिकित्सा समिति को रजिस्ट्रेशन नंबर जारी कराने के निर्देश दिए जाएं, जिससे हजारों छात्रों का भविष्य खराब होने से बच सके। इस प्रकरण को कुछ छात्रों द्वारा हैदराबाद उच्च न्यायालय में उठाए जाने पर हैदराबाद High Court ने छात्रों के हित में भी निर्णय दिया है, लेकिन चिकित्सा समिति सुप्रीम कोर्ट में जाकर इस मामले को उलझाना चाहती है। मेरा आपसे अनुरोध है कि आप इस मामले में हजारों छात्रों को न्याय देने की कृपा करें। पैरा अध्यक्ष महोदय, मैं एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं।
कि जयपुर शहर में इस समय यातायात की समस्या बहुत गंभीर है। अब यह बात सत्य है कि इस सदन में यातायात की समस्या का कोई संबंध नहीं है। आज बैंक बड़े प्रेम पूर्वक उदारतापूर्वक लोगों को धन दे रहे हैं। गाड़ी भी खड़ी रहती है कि चाबी भी ले जाओ और पैसे भी ले जाओ। मैं यह निवेदन करना चाहता हूं कि जयपुर में सुगम यातायात प्रथम चरण में चार सौ उनहत्तर करोड़ रुपए की लागत से बस परियोजना बनी है। जवाहरलाल नेहरू पुनर्निर्माण मिशन के तहत यह योजना के आधार पर क्रियान्वित की जाएगी। इस योजना के तहत शहर में उच्च क्षमता युक्त आधुनिक बसें राहगीरों को उनके गंतव्य तक पहुंचाएंगी। इसके लिए शहर में बयालीस किलोमीटर लंबा कॉरिडोर सरकारी छात्रावास से एयरपोर्ट तक निर्मित किया जाएगा। पैरा, मेरी केंद्र सरकार से मांग है कि यह योजना उनसे संबंधित है। राज्य सरकार ट्रैफिक को नियंत्रण करने के नाते प्रयास तो कर रही है, लेकिन मेरी केंद्र सरकार से प्रार्थना है कि यह परियोजना जो जवाहरलाल नेहरू जी के नाम पर बनाई गई है, उसको कार्यान्वित करने के लिए भारत सरकार भी कुछ रकम दे तो यह योजना जल्दी सफल हो सकेगी। जयपुर में ट्रैफिक की समस्या जो गंभीर रूप धारण कर रही है, उस समस्या का भी समाधान हो सकेगा। आपने मुझे बोलने का समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पैरा महोदय, बाकी सदस्यों के लिए 10 मिनट समय था और उन्होंने 40 मिनट का समय लिया है। पुलिस को आधुनिकीकरण करने का कार्यक्रम वर्ष उन्नीस सौ नवासी नब्बे से चल रहा है। यह सही है कि आधुनिकीकरण एक बार में हो जाने वाली प्रक्रिया नहीं है, 25 सालों से चल रही प्रक्रिया है। लेकिन मैं यह भी मानता हूं कि कई ऐसे राज्य हैं जिन्होंने पूरी तरह से अपनी पुलिस को आधुनिक किया है। आप एक भी ऐसा राज्य दिखा दीजिए जहां के लोग कह सकें कि पुलिस ही हमारी मित्र है और पुलिस के पास काफी विश्वास के साथ जा सकते हैं। इसलिए आधुनिकीकरण का कार्यक्रम तभी सफल होगा जब इस तरह के बदलाव पुलिस के दिल में आएंगे। पुलिस में कांस्टेबल, की भर्ती प्रशिक्षण की तरफ ध्यान देने की आवश्यकता है और इसके साथ पुलिस की वर्तमान दशा दिशा की तरफ ध्यान देने की भी आवश्यकता है। हम सब चीज़ों के लिए पुलिस से अपेक्षा करते हैं और पुलिस में ख़ासतौर से सिपाही, वाहन चालक और चपरासी ही गोलियां झेलते हैं, लेकिन आज उनके रहने की व्यवस्था नहीं है, उनके परिवार के लिए सुरक्षा नहीं है, इसलिए इस ओर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। पूर्णविराम।